जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल के UGC NET JRF और टीजीटी पीजीटी की ऑनलाइन क्लासेस में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे UGC NET JRF से संबंधित हिंदी के पोर्शन की। तो दोस्तों हम यहाँ पे जैसा कि एक महीने का वक्त बचा हुआ है तो उस एक महीने में किस तरह से तैयारी करें, कैसे करें, तो उसके हिसाब से हमने यहाँ पे प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। इस प्रैक्टिस सेट में दोस्तों वो उस टाइप के क्वेश्चन होंगे जो पिछले ईयर्स पूछे जा चुके हैं। इसके अलावा हमारा 30 दिनों में UGC NET JRF की तैयारी के लिए क्लासेस चल रही है, तो आप उसे भी देख सकते हैं। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाके उन्हें देखें। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें और जितनी भी पुरानी वीडियोज़ हैं आपके अकॉर्डिंग जो भी सही लगे वो दोस्तों आप वहां से जाके देख सकते हैं। हर टॉपिक पर, हर पोर्शन पर, हर यूनिट पर यहाँ पे वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने प्रश्न की।
सबसे पहले निर्देश दिया हुआ है कि इस प्रश्न पत्र में 100 बहुविकल्पी प्रश्न हैं। प्रति एक प्रश्न के लिए 2 अंक हैं और सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। तो चलिए देखते हैं। और इसमें दोस्तों ये है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती है, तो आप तुक्का भी लगा सकते हैं तब जब आपका प्रश्न ना बने, या फिर आप 60% क्वेश्चन कर लिए हों तो तुक्का कभी मत लगाइएगा। 40% क्वेश्चन किए हों तो आप तुक्का लगा सकते हैं, क्योंकि 60% में आपका सिलेक्शन होने की संभावना होती है। तो चलिए ये तो ठीक है, कैसे करते हैं। तो पहला प्रश्न है और प्रश्न में ये लिखा हुआ है कि संस्कृत का कोई भी शब्द मनचाहे ढंग से तोड़ मरोड़ कर तद्भव नहीं बनाया जा सकता है। ये कथन है, ये एक विचार है और ये उपर्युक्त विचार किस विद्वान का है? तो आप भी अपना जवाब यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो ये किसका है? ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पे बहुत सारे, सुनीति कुमार चटर्जी, जॉर्ज ग्रियर्सन, नामवर सिंह या फिर रामविलास शर्मा। तो इनमें से कौन सा उत्तर आपके हिसाब से सही होना चाहिए था? तो दोस्तों संस्कृत का कोई भी शब्द मनचाहे ढंग से तोड़ मरोड़ कर तद्भव नहीं बनाया जा सकता है। ये जो कथन है, ये जो विचार है, वो सुनीति कुमार चटर्जी, चटर्जी जी का है। ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। फिर अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस कवि ने सतसई की रचना नहीं की है? ऐसा कौन सा कवि है इसमें जिसने सतसई की रचना नहीं की है? ऑप्शंस दिया हुआ है चिंतामणि, मतीराम, राम सहाय या फिर अमीर दास। बताएं किसने सतसई की रचना नहीं की है? तो वो है चिंतामणि ने सतसई की रचना नहीं की है। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कहानी में अति व्यस्त कामकाजी व्यक्ति की असंतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया गया है? ऑप्शन है, कहानी है, किस कहानी के बारे में पूछा, तो यहाँ पे कुछ कहानियां दी हुई हैं। ग्रामोफोन का रिकॉर्ड, नीलम देश की राजकन्या, बाहुबली या फिर दृष्टि दोष। इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो वो है नीलम देश की राजकन्या। ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। नीलम देश की राजकन्या कहानी में अतिव्यस्त कामकाजी व्यक्ति की असंतुष्ट पत्नी को विषय वस्तु बनाया गया है। फिर अगला प्रश्न है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी की निम्नलिखित रचनाओं में से आलोचना विधा की रचना कौन-कौन सी है? आलोचना विधा की रचना निम्नलिखित में से कौन-कौन सी है? ऑप्शंस दिए हुए हैं ए बी सी डी। तो सही उत्तर जो है वो है कालिदास की निरंकुशता, कालिदास और उनकी कविता, ये इनकी आलोचना विधा की रचना है। प्रश्न है कि भंवर गीत किसकी रचना है? ऑप्शन है सूरदास, नंददास, चतुर्भुज दास या फिर कृष्णदास। भंवर गीत के रचनाकार कौन है? तो ये अष्टछाप के कवि हैं, ये भी एक चीज है जान लीजिए, अष्टछाप के कवि हैं और अष्टछाप के कवि नंददास जी की है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर प्रश्न है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध संग्रह नहीं है। नाथ संप्रदाय, प्रबंध प्रभाकर, साहित्य मर, साहित्य का मर्म, लालित्य मीमांसा। इसमें से हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित निबंध संग्रह नहीं है, तो वो है प्रबंध प्रभाकर, ऑप्शन बी। प्रश्न है आ कहानी के प्रमुख प्रवक्ता हैं गंगा प्रसाद विमल, महीप सिंह, मधुकर सिंह, शिव प्रसाद सिंह। आ कहानी के प्रवक्ता निम्नलिखित में से कौन है? गंगा प्रसाद विमल, ऑप्शन ए, ये आ कहानी के प्रवक्ता हैं। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से हिंदू मुस्लिम एकता को प्रतिपादित करने वाला कौन सा नाटक है? नील देवी, रक्षाबंधन, सिंदूर की होली, सागर, सागर विजय। नील देवी, रक्षाबंधन, सिंदूर की होली या फिर सागर विजय। इसमें से जो दोस्तों सही उत्तर है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो वो है रक्षाबंधन, ऑप्शन बी। रक्षाबंधन रचनाकार हैं इसके कौन है? हरि कृष्ण प्रेमी। हरि कृष्ण प्रेमी जी का रक्षाबंधन क्या है? नाटक है। इसमें रानी कर्मवती ने अपनी रक्षा के लिए मुगल सम्राट हुमायूं को राखी भेजी है, ठीक है। अतः यह हिंदू मुस्लिम एकता को प्रतिपादित करने वाला नाटक है। फिर अगला प्रश्न है कि आर्थो पक्षेपक के कितने प्रकार होते हैं? पांच, छह, सात या फिर आठ। आर्तोपक्षेपक पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? पांच, ऑप्शन ए। अब दोस्तों इसके नाम भी एक बार देख लेते हैं कि कौन-कौन से होते हैं। विस्कमक, प्रवेशक, चूलिका, अंकास्य और अंकावतार, ये होते हैं आर्तोपक्षेपक के प्रकार। फिर प्रश्न है, और प्रश्न ये कह रहा है कि मणिकर्णिका के लेखक हैं। निम्नलिखित में से मणिकर्णिका के लेखक कौन है? ओम प्रकाश वाल्मीकि, डॉक्टर धर्मवीर, तुलसीराम या फिर सूरजपाल चौहान। मणिकर्णिका तो वो हैं तुलसीराम, ऑप्शन सी। प्रश्न है, मैथिली शरण गुप्त की निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम है। ये यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसमें से सही अनुक्रम पूछ रहा है किसका? मैथिली शरण गुप्त की काव्य कृतियों का। तो सही अनुक्रम हो जाएगा पंचवटी, साकेत, यशोधरा, द्वापर। डिटेल्ड वाली क्लासेस क्लासेस में हमने ये देखा था। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन आंसर की जो अभी यहाँ प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो इसके आप नोट्स भी बनाते रहें। इससे क्या होगा कि आपके पास एक टाइम आएगा कि इतने सारे नोट्स हो जाएंगे कि आपकी परी-, आपको परीक्षाओं में इनके अलावा और कुछ पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। तो ये थोड़ी-थोड़ी चीज़ें हैं, तो इनके नोट्स बनाते रहें और इन नोट्स के प्रैक्टिस भी करते रहें ताकि ये आपके जहन में बैठते रहें और परीक्षा हॉल में जब आप बैठें तो ये सारी चीज़ें आपको रिमाइंड होती रहें। प्रश्न है अगला, इनमें से किस बोली का बिहारी हिंदी से संबंध नहीं है? अवधी, मराठी, भोजपुरी या फिर मैथिली। बिहारी हिंदी से पूछ रहा है, बिहारी हिंदी से संबंध नहीं है। देखिए अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले उत्तर देख लेते हैं कौन सा सही है, तो वो है अवधी, ऑप्शन ए। अब बिहारी हिंदी के अंतर्गत आने वाली जो बोलियां हैं वो हैं मैथिली, मगही, भोजपुरी, ठीक है। और जो अवधी है ना, इसका संबंध जो है वो पूर्वी हिंदी से है, बिहारी हिंदी से ना होकर के पूर्वी हिंदी से होता है अवधी का संबंध। प्रश्न है, दोहा या दूहा मूलतः किस भाषा का छंद है? प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी या फिर संस्कृत। दोहा या दूहा मूलतः किस भाषा का छंद है? तो ये है अपभ्रंश, ऑप्शन बी। यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अपभ्रंश का छंद है।
जबकि गाथा करके एक और था, गाथा वो किसका है? वो प्राकृत का छंद है। दूहा है एक और एक गाथा, तो वो गाथा जो है वो प्राकृत का छंद है। फिर प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस उपन्यास को स्त्री लेखन का प्रथम बिंदु माना जाता है? मित्रों मरजानी, कठ गुलाब, आवा, चाक। तो इनमें से किस उपन्यास को स्त्री लेखन का प्रथम बिंदु माना जाता है? तो वो है मित्रो मरजानी, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, बंबई के मजदूर संगठनों के जीवन संघर्ष पर आधारित उपन्यास है आवा, समरांगण, अनित्य, अंतवशी। तो इसमें से कौन सा उत्तर सही होगा? समरांगण, ऑप्शन बी, समरांगण। ये क्या है कि बंबई के मजदूर संगठनों के जीवन संघर्ष का इसमें चित्रण किया गया है, जीवन संघर्ष पर आधारित उपन्यास है। फिर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्दालंकार नहीं है? इनमें से कौन सा है जो शब्दालंकार नहीं है? ऑप्शंस दिए हुए हैं श्लेष, वीप्सा, उपमा, वक्रोक्ति। तो वो है उपमा अलंकार, ये शब्दालंकार नहीं है। ठीक है, अब क्यों नहीं है? उपमा जो है वो शब्दालंकार ना होकर के अर्थालंकार है, क्योंकि यह शब्द पर आधारित नहीं है। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि इनमें से कौन सा विराम चिन्ह ऐसा है जो हिंदी में अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है? ये यहाँ पे विराम चिन्ह दिए हुए हैं, आप देख पा रहे हो तो, तो इनमें से कौन सा है जो सही होगा? क्या कह रहा है? अंग्रेजी भाषा से नहीं लिया गया है, तो खड़ी पाई अंग्रेजी भाषा में नहीं होता है। ठीक है, बाकी तो सब होते हैं। ऑप्शन डी ही यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा, पूर्ण विराम इसे कहते हैं। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है कि घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक कौन है? रामवृक्ष बेनीपुरी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, सुमित्रानंदन पंत या फिर राहुल सांकृत्यायन। घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक, घुमक्कड़ शास्त्र जो है वो राहुल सांकृत्यायन जी का है। ठीक है, ऑप्शन डी राहुल सांकृत्यायन जी की ये एक प्रमुख कृति है। प्रश्न है कि पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है कौन सा है? यहाँ पे ऑप्शंस दी हुई हैं। इनमें से पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म बताना है। तो वो दो बोलियों का सही युग्म है खड़ी बोली, बुंदेली। ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का युग्म है खड़ी बोली और बुंदेली। ठीक है, खड़ी बोली ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी, बांगुरी, बांगुरु, ओ सॉरी बांगरू, ये पश्चिमी हिंदी की पांच बोलियां हैं। कौन कौन सी हैं पश्चिमी हिंदी की पांच बोलियां? खड़ी बोली, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी और बांगरू। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है बांगरू, बघेली, ब्रजभाषा या फिर भोजपुरी। सही उत्तर है बघेली। अर्धमागधी अपभ्रंश से विकसित बोली है बघेली। ठीक है, अर्धमागधी अपभ्रंश से पूर्व हिंदी का विकास हुआ है। किसका विकास हुआ है? अर्धमागधी अपभ्रंश से पूर्व हिंदी का विकास हुआ है। पूर्व हिंदी के अंतर्गत आने वाली जो बोलियां हैं वो हैं तीन बोलियां हैं। कौन कौन सी? अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ठीक है, और अर्धमागधी से विकसित, सॉरी, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आने वाली तीन बोलियां हैं अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी और अर्धमागधी से विकसित बोलियां हैं ये। ठीक है, अर्धमागधी से विकसित बोलियां। अगला प्रश्न है, पानी परात को हाथ ना छुओ नहिम, नैनल के जल सौ पग धोए, किस कवि की पंक्ति है? सूरदास, रहीम, गंग कवि या फिर नरोत्तम दास। तो उपर्युक्त पंक्ति है नरोत्तम दास की। ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा, नरोत्तम दास की है और ये सुदामा चरित की पंक्ति है। ठीक है, अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित जीवनियों का सही अनुक्रम क्या होगा? निम्नलिखित जीवनियों का सही अनुक्रम, यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए हुए हैं जिसमें से सही उत्तर का चयन करना है और सही उत्तर है प्रेमचंद घर में, आवारा मसीहा, वट वृक्ष की छाया, व्योमकेश दरवेश। वट वृक्ष की छाया में व्योमकेश दरवेश, ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से किसको संविधान की अष्टम अनुसूची में सम्मिलित नहीं किया गया है? डोंगरी, मैथिली, ब्रज या फिर असमिया। ठीक है, संविधान की अष्टम अनुसूची में 22 भाषाएं हैं। कितनी भाषाओं को शामिल किया गया है? 22 भाषाओं को, जिनमें ब्रज भाषा। ऑप्शन सी इस प्रश्न के हिसाब से है जिसको सम्मिलित नहीं किया गया है। ब्रज भाषा को सम्मिलित नहीं किया गया है क्योंकि यह हिंदी की एक बोली है, इसलिए इसे सम्मिलित नहीं किया गया है। बाकी डोंगरी, मैथिली, असमिया इनको शामिल किया गया है। फिर प्रश्न है कि श्यामा स्वप्न के लेखक कौन है? किशोरीलाल गोस्वामी, ठाकुर जगमोहन सिंह, ब्रजनंदन सहाय, गोपाल राम गहमरी। सही उत्तर है ठाकुर जगमोहन सिंह द्वारा रचित ये एक उपन्यास है। ऑप्शन बी सही होगा। श्यामा स्वप्न ठाकुर जगमोहन सिंह जी द्वारा रचित उपन्यास है। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि भाषा और समाज के लेखक कौन है? रामविलास शर्मा, देवेंद्र नाथ शर्मा, धीरेन्द्र वर्मा या फिर उदय नारायण तिवारी। भाषा और समाज रामविलास शर्मा की कृति है। ऑप्शन ए यहां पे सही होगा। प्रश्न नंबर 26 है, इनमें से कौन नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में नहीं है? नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में नहीं है ये पूछ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शंस दिया हुआ है राम नारायण मिश्र। क्या दिया हुआ है? राम नारायण मिश्र, ये तो थे, श्याम सुंदर दास जी भी थे, रामचंद्र शुक्ल जी नहीं थे, ठीक है, तो ये नहीं होगा। और ठाकुर शिव कुमार सिंह ये भी थे। तो इस प्रश्न के हिसाब से नागरी प्रचारिणी सभा के संस्थापकों में रामचंद्र शुक्ल नहीं थे। ऑप्शन सी यहाँ पे सही होगा। फिर है कि राम की शक्ति पूजा की यौगिक प्रक्रिया का स्रोत क्या है? वेदांत, योग, वाशिष्ठ, नववेदांत या फिर हठ योग। तो वो है वेदांत। ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। राम की शक्ति पूजा की यौगिक प्रक्रिया का स्रोत वेदांत है। इसके बाद अगला प्रश्न है कि हिंदी वर्णमाला में अम और आहा क्या है? स्वर, व्यंजन, अयोग वाह या फिर संयुक्ताक्षर। तो ये है अम और आहा अयोग वाह है, ऑप्शन ए। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है, सॉरी, उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का श्रेय किसे जाता है? शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, रामानंद या फिर मध्वाचार्य।
तो उत्तर भारत में भक्ति का प्रसार करने का जो श्रेय है वो रामानंद, ऑप्शन सी रामानंद को जाता है। फिर प्रश्न है कि संविधान के अनुच्छेद में, संविधान के किस अनुच्छेद में देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी को संघ की राजभाषा घोषित किया गया है? तीन सौ सैंतालीस, तीन सौ अड़तालीस, तीन सौ तैंतालीस या फिर तीन सौ पैंतालीस। हमने पढ़ा था दोस्तों इसके बारे में। तो संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी को संघ की राजभाषा घोषित किया गया है। फिर प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष की दृष्टि से निम्नलिखित काव्य कृतियों को, कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? कई सारी काव्य कृतियां दी हुई हैं ऑप्शन के तौर पे, उनमें बताना है कि सही अनुक्रम क्या है। आंसू, पल्लव, स्वप्न, साकेत। ऑप्शन सी इसमें सही है। फिर प्रश्न है कि बरुवै रामायण किसकी रचना है? बरुवै रामायण निम्नलिखित में से किसकी रचना है? रसखान, तुलसीदास, नंददास या फिर केशवदास? सही उत्तर है तुलसीदास। ऑप्शन नहीं, रसखान, हाँ सही तो है, तुलसीदास का ही है। बरुआ रामायण, सॉरी, हाँ बरुआ रामायण तुलसीदास की है, रसखान नहीं, रसखान तो कवि है। बरुआ रामायण किसकी रचना है? बरुआ रामायण तुलसीदास जी की रचना है। फिर अगला प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है? यहाँ पे सही अनुक्रम बताना है कि प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित में से सही अनुक्रम क्या है। सही अनुक्रम है मधुशाला, एकांत संगीत, संत रंग, सतरंगिनी, मिलन यामिनी। ऑप्शन सी यहाँ पे सही है, ऑप्शन सी। प्रश्न है गोस्वामी तुलसीदास जी की रचनाओं का सही क्रम कौन सा है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, क्रम वाले क्वेश्चन है, क्रम वाले क्वेश्चन लगभग पाँच से आठ क्वेश्चन पूछ लेता है, दस क्वेश्चन लगभग पूछ लेता है क्रम वाले। तो उसी हिसाब से यहाँ पे भी हमें ध्यान देना है कि कौन सा उत्तर हमारा सही होगा। और क्रम वाले ज़्यादातर जो पूछे जाते हैं ना, वो प्रकाशन वर्ष के हिसाब से ही पूछे जाते हैं। तो सही उत्तर की बात करेंगे तो दोहावली, गीतावली, रामचरितमानस और विनय पत्रिका, ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। फिर प्रश्न है कि प्रकाशन वर्ष के आधार पर निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? उपन्यासों, उपन्यास दिए हुए हैं और उनका सही अनुक्रम पूछ रहा है, क्या होगा? तो सही अनुक्रम की अगर बात की जाए तो ऑप्शन सी सही है, रुकूंगी नहीं राधिका, आपका बंटी, चाक, आंबा, ऑप्शन सी यहाँ पे सही है।
फिर प्रश्न है कि निम्नलिखित पत्रिकाओं का सही अनुक्रम कौन सा होगा। पत्रिकाएं दी हुई हैं और सही अनुक्रम पूछ रहा है कि कौन सा होगा। तो कथादेश, पूर्वग्रह, मतवाला, हिंदुस्तान, ये ऑप्शन डी है, ये यहाँ पे सही है। फिर प्रश्न है कि निम्नलिखित काव्य कृतियों का सही अनुक्रम क्या है। काव्य कृतियां दी हुई हैं और सही अनुक्रम पूछ रहा है कि इनमें से सही अनुक्रम क्या होगा। तो सही अनुक्रम की बात की जाए तो प्रिय प्रवास, साकेत, कामायनी, लोकायतन, ऑप्शन बी यहाँ पे सही है। और दोस्तों अगर इनके प्रकाशन वर्ष देखना है तो हमारी जो डिटेल्ड वाली क्लास चल रही है तो आप वहाँ जाके इनके बारे में पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सभी जितना भी मतलब पोर्शन है डिटेल्ड में सिलेबस के अकॉर्डिंग जितने भी टॉपिक हैं उन सारे टॉपिक पर कई सारी वीडियोस हैं, जितनी भी यूनिट हैं सिलेबस में उन सारी यूनिट पे कई सारी वीडियोस हैं, तो उन्हें आप देखें और अपने नोट्स बनाएं ताकि आपको इस तरह के प्रश्न करने में आसानी हो। फिर है कि निम्नलिखित रचनाओं का कालक्रमानुसार सही अनुक्रम कौन सा है। सही अनुक्रम ऑप्शन ए अंधेर नगरी, अंधायुग, संसद से सड़क तक, मगध, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही है। फिर प्रश्न दिया हुआ है कि अग्निपथ पर चंदन चांदनी का देश, अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश किसकी पंक्ति है। ऑप्शंस दिए हुए हैं हरिवंश राय बच्चन, महादेवी वर्मा, रामनरेश त्रिपाठी या फिर नरेंद्र शर्मा। सही उत्तर है अग्निपथ के पार चंदन चांदनी का देश, ये पंक्ति महादेवी वर्मा जी की है। ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही है। फिर अगला प्रश्न है कि इनमें से कौन सी दलित आत्मकथा नहीं है। देखिए दलित आत्मकथा है ये भी प्रश्न पूछता है, दलित आत्मकथा नहीं है इस टाइप का भी प्रश्न पूछ लेता है, या फिर इनमें से पूछ लेगा कि निम्नलिखित में से इनकी मतलब किसी कवि का नाम दे देगा, पूछेगा कि इनकी दलित आत्मकथा कौन सी है। तो ऑप्शंस दिए हुए हैं नागफनी, जूठन, अपनी खबर, मुर्दहिया। ठीक है, तो अगर सही उत्तर की बात की जाए तो अपनी खबर ये दलित आत्मकथा नहीं है। ठीक है, अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र की आत्मकथा है। इसके अलावा नागफनी, जूठन, मुर्दहिया ये दलित आत्मकथाएं हैं।
फिर प्रश्न है कि आखिरी कलाम काव्य का प्रतिपाद्य विषय है क्या है? इस्लाम दर्शन, प्रेमाख्यान, लोक संस्कृति, युगबोध। सही उत्तर है इस्लाम दर्शन, ऑप्शन ए। ठीक है, आखिरी कलाम ये किसकी है? मलिक मोहम्मद जायसी की रचना है। यह कृति बाबर के समय लिखी गई थी। आखिरी कलाम कब लिखी गई थी? बाबर के समय। फिर प्रश्न है कि भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है गोरक्ष विजय, कालिका मंगल, सरस्वती मंगल, विद्या सुंदर। तो वो है विद्या सुंदर। ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का नाटक है, विद्या सुंदर, अनूदित नाटक है ये। अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि नाटक को पंचम वेद किसने कहा? नाटक को पंचम वेद किसने कहा? धनंजय, भट्टनायक, भरत मुनि या फिर भानुदत्त। इनमें से किसने कहा? तो कहा है भरत मुनि ने। पंचम वेद कहा है भरत मुनि ने। ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा सही होगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि शब्दों की पद रचना पर आधारित भाषाओं के वर्गीकरण को क्या कहा जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है ऐतिहासिक वर्गीकरण, कुलात्मक वर्गीकरण, प्रभाव आधारित वर्गीकरण या फिर आकृति मूलक वर्गीकरण। पद रचना पर आधारित भाषाओं का वर्गीकरण आकृति मूलक वर्गीकरण कहलाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे सही है। प्रश्न है निम्नलिखित में से आग और राग का कवि किसे कहा जाता है? दिनकर, निराला, पंत या फिर प्रसाद। आग और राग का कवि इन कहा जाता है ऑप्शन ए में जो लिखा है दिनकर को। आग और राग का कवि दिनकर को कहा जाता है। प्रश्न है गोरख जगायो जोग भक्ति भगायो लोग, इन पंक्तियों में तुलसी का अभिप्राय है। क्या अभिप्राय है? यहाँ पे नीचे कूट दिया हुआ है, इस कूट में से मिलान करते हुए सही उत्तर का चयन करना है। ठीक है, तो नाथ पंथ का हठयोग मार्ग हृदय पक्ष शून्य है। नाथ पंथ का हठ योग मार्ग हृदय पक्ष शून्य है, तो यहां पे ये तो सही है। जनता हठ योग को पसंद करती थी, ये असत्य है।
योगियों की रहस्य भरी वाणियों से जनता की, ये सही है। जनता भक्ति मार्ग से विमुख हो गई थी, ये सही नहीं है। तो यहाँ पे ए और सी सही है, तो ए और सी है ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित काव्य पंक्तियों से आशय है, उर में माखन चोर गढ़े, अब कैसहु निकसत नहिम उधो, तिरछय हवय जो अड़े। इसमें से ऑप्शन दिया हुआ है, क्या उत्तर सही होगा, कौन सा उत्तर हमारा सही होगा? तो गोपी के दिल में कृष्ण बस गए हैं, बिल्कुल सही है। वह उन्हें दिल में बसाए रखना चाहती है, बिल्कुल सही है। वह उन्हें दिल से निकालना चाहती है लेकिन निकलते नहीं है, नहीं ये तो नहीं है। कृष्ण को दिल से निकालना गोपी के लिए असंभव है, ये है। तो ए बी सी, यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं दिया है, कूट नहीं दिया है, हालांकि ये प्रश्न जो है वो कूट के तौर पे पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पे कूट होगा तो ए बी और डी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा, ठीक है। सी असत्य है, ठीक है। फिर प्रश्न है कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, कही सुनही बहुविधि सब संता। राम कथा के प्रसंग में तुलसीदास ने यह बात किससे कहलवाई है? शिव, याज्ञवल्क्य से, काकभूषणी से, तुलसीदास की स्वयं उक्ति है। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही होगा? तो वो है कि तुलसीदास जी की ये स्वयं की उक्ति है, ऑप्शन डी। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कही सुनही बहुविधि सब संता। तो ये तुलसीदास जी की स्वयं की उक्ति है। फिर प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि उत्तरकांड के कली युग प्रसंग में तुलसीदास ने लिखा है आचारहीन, क्या लिखा है? यहाँ पे ये ऑप्शंस दिए हुए हैं, पूरा पढ़ेंगे तो थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पे इनमें से कौन सा उत्तर है जो कि सही होगा? तो यहाँ पे है आचारहीन और वेद विरोधी लोग ज्ञानी और सन्यासी कहलाए हैं, बिल्कुल ये लिखा है। माता पिता अपने बच्चों को मानव धर्म की शिक्षा देंगे, ये नहीं। पत्नी के मर जाने एवं घर गृहस्थी और संपत्ति के नष्ट हो जाने के बाद लूटे पीटे लोग ही संन्यास ग्रहण करेंगे, ये भी सही है। कलयुग में अच्छा समय होगा और लोग सुखी होंगे, ये नहीं है। तो ए और सी, ये भी कूट के तौर पे ही आया था, तो ए और सी यहाँ पे सही होता है, ठीक है।
फिर अगला प्रश्न है, प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से डायरी साहित्य है, इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसमें जो कि डायरी साहित्य है? तो यहाँ पे ऑप्शन है प्रिय प्रवास की डायरी, दिल्ली मेरा प्रदेश, राम साहित्य की डायरी या फिर ऋण जल धन जल। ए और बी, बी और सी, कौन सा उत्तर यहाँ पे हमारा सही हो सकता है? तो यहाँ पे प्रवासी की डायरी और एक और है जो कि दिल्ली मेरा परदेश, ये तो ए और बी यहाँ पे सही है। ठीक है, प्रवास की डायरी और दिल्ली मेरा परदेश। तो शुरुआत करते हैं अपने प्रश्न की। प्रश्न नंबर इक्यावन है, राम की शक्ति पूजा की रचना कब हुई थी? ऑप्शंस दिया हुआ है उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी या फिर उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी। तो दोस्तों बताएं इसमें से राम की शक्ति पूजा की रचना कब हुई थी? तो राम की शक्ति पूजा की जो रचना है वो सन उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में हुई थी और ये जो रचना है राम की शक्ति पूजा, ये निराला जी की रचना है। फिर प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। रचनाएं हैं और रचनाकार दिए हुए हैं, इन रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है। तो यहाँ पे रचनाएं, रचनाकार और कूट का मिलान दिया हुआ है। कूट का मिलान करते हुए हमें यहाँ पे सही उत्तर का चयन करना है कि कौन सा उत्तर हमारा यहाँ पे सही होगा। ठीक है, तो यहाँ पे देख लेते हैं कि सबसे पहला है प्रेम वाटिका, इसका जो सही मिलान है वो क्या होगा? प्रेम वाटिका है वो है रसखान की, तो सामने ही दिया हुआ है। दूसरा है कवि रत्न रत्ना, कविंत रत्नाकर, कवि रत्नाकर है, कवित्त रत्नाकर है, ना ना नहीं है ये ता है, कवित्त रत्नाकर। तो ये किसकी रचना हो सकती है? तो कवित्त रत्नाकर जो है वो सेनापति की रचना है, तो जस्ट सामने ही इसका भी दिया हुआ है। फिर है रस रतन, ये है पुहकर कवि, पुष्कर कवि भी कहते हैं, तो इनका है। और तिलक शत, तिलक शतक है, ये किसका हो सकता है? ये मुबारक का हो सकता है। तो सामने सामने ही दिया हुआ है, तो एक दो तीन चार अपना यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा, और जो कि ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो अपना ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा।
फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित पात्रों को उनसे संबंध उपन्यासों के साथ सुमेलित कीजिए। पात्र दिए हुए हैं, उससे संबंध उपन्यास दिए हुए हैं, आगे कूट दिया हुआ है, कूट का मिलान करते हुए हमें जवाब देना है। तो यहाँ पे सबसे पहला है जयदेवपुरी। जयदेवपुरी का जो उपन्यास है, जयदेवपुरी एक पात्र है और उनका जो उपन्यास है उनसे संबंधित वो है झूठा सच। फिर है चंद्र माधव। चंद्र माधव ये नदी के द्वीप का है, ठीक है। चंद्र माधव जो है वो है नदी के द्वीप का पात्र है। फिर फिर है फूल बाबू, ये बलचनमा का है। किसका है? बलचनमा का है। और फिर है निर्गुनिया, निर्गुनी बलचनमा का हो गया फूल बाबू, और निर्गुनिया है नाच्यो बहुत गोपाल। तो दो चार एक तीन, दो चार एक तीन। आगे देख लेते हैं ऑप्शन में कौन सा है यहाँ पे। दो चार एक तीन ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है, दो चार एक तीन। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न में ये पूछ रहा है कि निम्नलिखित कवियों को उनकी काव्य कृतियों के साथ सुमेलित कीजिए। कवि दिए हुए हैं और काव्य कृतियां दी हुई हैं, तो उनके साथ हमें यहाँ पे सुमेलित करते हुए सही उत्तर का जवाब देना है। तो सबसे पहले दिया हुआ है सिया राम शरण गुप्त। सिया राम शरण गुप्त मौर्य विजय, ठीक है, जस्ट सामने ही दिया हुआ है सिया राम शरण गुप्त। फिर है बालकृष्ण शर्मा नवीन, इनके सामने क्या आना चाहिए? बालकृष्ण शर्मा नवीन विप्लव गायक, ये हो गया यहां से बालकृष्ण शर्मा नवीन, ये विल्लव लिखा है, विप्लव गायक है, ठीक है। फिर है सुभद्रा कुमारी चौहान, इनका हो जाएगा राखी की चुनौती। और अंत में है गया प्रसाद शुक्ल सनेही, इनका हो जाएगा राष्ट्रीय तरंग। तो एक, उसके बाद पांच, फिर दो और फिर तीन, एक पाँच दो और तीन। ये इसमें तो पाँच नहीं दिया है ऑप्शन में कहीं, तो इनमें से दोस्तों मेरे हिसाब से जो है वो ऑप्शन सी हमारा सही होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन सी। यहाँ पे सतरंगी पंखों वाली क्यों दिया है, इसका तो सही बैठ नहीं रहा है, सी ही सही होगा दोस्तों यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे पाँच आएगा।
फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं को उनके आश्रयदाता राजाओं के साथ सुमेलित कीजिए। रचनाएं दी हुई हैं और उनसे संबंधित आश्रयदाता के नाम दिए हुए हैं, तो उनसे संबंधित यहाँ पे कूट है, कौन सा कूट सही होगा वो हमें मिलान करते हुए सही उत्तर का जवाब देना है। तो सबसे पहला है चंदबरदाई, ठीक है, चंदबरदाई जाहिर सी बात है पृथ्वीराज रासो, ठीक है। फिर इसके बाद है बिहारी, बिहारी जी का जय सिंह। इसके बाद है जगनिक, बिहारी जयसिंह जगनिक परमाल। और अंत में दिया हुआ है भूषण छत्रसाल, भूषण जी का किससे है? छत्रसाल से है। तो सही उत्तर की अगर बात की जाए तो ऑप्शन सी सही होगा, चार तीन दो एक, ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा सही होगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि निम्नलिखित कहानीकारों को उनकी कहानियों के साथ सुमेलित कीजिए। कहानी और कहानीकार, उन कहानियों और कहानीकारों को सुमेलित करते हुए हमें सही उत्तर का जवाब देना है। उषा प्रियंवदा, उषा प्रियंवदा का जो अगर बात की जाए दोस्तों तो कौन सा इसमें सही हो जाएगा? उषा प्रियंवदा। पहला दिया हुआ है उषा प्रियंवदा, तो इनका है वापसी। फिर है अमरकांत दोपहर का भोजन। इसके बाद है मोहन राकेश, इनका हो जाएगा परमात्मा का कुत्ता। और अंत में दिया हुआ है विशंभरनाथ शर्मा कौशिक, इनका जो है विशंभरनाथ शर्मा कौशिक का हो जाएगा ताई। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हो जाएगा। तो दो तीन चार और एक, दो तीन चार एक, तो यहाँ पे दो तीन चार एक है ऑप्शन पहले पे, दूसरे पे सॉरी ये ऑप्शन बी, तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है कि संतो भाई आई ज्ञान आंधी रे भक्ति में कौन सा अलंकार है? ये वाले प्रश्न भी बहुत सारे पूछता है, किसी में अलंकार पूछ लेता है, किसी में शब्द पूछ लेता है, शब्द शक्ति पूछ लेता है, तो ये चीज़ से प्रश्न भी बहुत आते हैं। तो सही उत्तर है इसमें जो है ना वो दोस्तों रूपक अलंकार है, ऑप्शन बी होगा इसमें। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे में रूपक अलंकार है। फिर प्रश्न है कि पशु पक्षियों पर लिखित महादेवी वर्मा का रेखा चित्र संकलन है, कौन सा है? पशु पक्षियों पर आधारित महादेवी वर्मा का, ठीक है, हमने पढ़ा था लास्ट ईयर, तो इसके बारे में भी थोड़ा सा पढ़ा था। तो वो है मेरा परिवार, ऑप्शन बी मेरा परिवार। ये जो महादेवी वर्मा का रेखा चित्र है ये पशु पक्षियों पर आधारित है।
फिर है रीति मुक्त कवि नहीं है, निम्नलिखित में से कौन है जो रीति मुक्त कवि नहीं है? घनानंद, बोधा, जसवंत सिंह या फिर ठाकुर। सही उत्तर है जसवंत सिंह, ये रीति मुक्त कवि नहीं है। इसके अलावा घनानंद, बोधा, ठाकुर ये रीति मुक्त कवि है। फिर प्रश्न है कि दुखनी बाला नाटक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? दुखनी बाला ये है राधा कृष्णदास जी का, ऑप्शन बी इनका लिखा नाटक है। दुखनी बाला नाटक राधा कृष्णदास जी का है। फिर अगला प्रश्न है कि भ्रमर दूत के रचनाकार निम्नलिखित में से कौन है? सत्यनारायण कविरत्न, लाला भगवान दीन, जगन्नाथ दास रत्नाकर या फिर राय देवी प्रसाद पूर्ण। भ्रमर दूत के रचनाकार सत्य रत्नाकर कवि रत्न, ऑप्शन ए है भ्रमर दूत के रचनाकार सत्य रत्नाकर, सत्य नारायण कवि रत्न। और ये शायद उसमें, अ, संकलित है हृदय तरंग में, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है, और प्रश्न में यहाँ पे निर्देश दिया हुआ है कि प्रश्न संख्या बासठ से लेकर के सत्तर तक के प्रश्नों में दो कथन दिए गए हैं। इनमें से एक स्थापना असर्शन ए है और दूसरा तर्क रीजन are है। कोड में दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए। इस प्रकार के प्रश्न भी लगभग दस पूछे जाते हैं, ठीक है, स्थापना और तर्क वाले। तो यहाँ पे स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है कि परंपरा आधुनिकता की विरोधी है, और इस पर तर्क रीजन are दिया हुआ है क्योंकि परंपरा पुरान, पुरान, पुरा, पुरातनता के पोषित कर भविष्य का मार्ग अवरुद्ध करती है। तो इसमें ऑप्शंस दिया हुआ है कि कौन सा सही होगा कौन सा गलत होगा। तो स्थापना और तर्क पर ध्यान देते हुए हमें बताना है। तो यहाँ पे जो स्थापना है वो गलत है, मतलब ए गलत है, और जो आर दिया हुआ है, मतलब आर का मतलब रीजन तर्क, वो सही है, ठीक है। तो ए गलत है, आर सही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, स्थापना और असर्शन वाला ही है। भारतेंदु युग आधुनिकता का प्रवेश द्वार है, ठीक है। इसके बाद इसके पर तर्क रीजन are दिया हुआ है क्योंकि भारतेंदु युगीन साहित्य में पश्चिमी संस्कृति के संघात से शुद्ध भारतीयता का उदय हुआ। नहीं, ऐसा तो नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों तर्क गलत है, ठीक है।
तर्क रीजन गलत है, लेकिन यहाँ पे जो स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है वो सही है, ए सही है, आर गलत है। तो देख लेते हैं ऑप्शंस में क्या लिखा है। तो यहाँ पे ए सही है, आर गलत है, तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि स्थापना असर्शन ए साहित्य समाज में सामूहिक हृदय का विकास है, इस पर तर्क दिया हुआ है, इसलिए समाज में रहने वाले विभिन्न धर्मावलंबियों का चित्रवृत्ति का इसमें अलग-अलग विकास होता है। अब ऑप्शन देख के हमें बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही है, स्थापना और तर्क में क्या-क्या सही है। तो दोस्तों यहाँ पे दोनों सही है। साहित्य समाज में सामूहिक हृदय का विकास होता है और दूसरा इसलिए समाज में रहने वाले विभिन्न धर्मावलंबियों का चित्रवृत्ति का इसमें अलग-अलग विकास होता है। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं, तो ऑप्शन बी है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न में कह रहा है असर्शन ए चेतना अनुभूति की सघनता और चिंता की पराकाष्ठा है। तर्क दिया हुआ है रीजन are, क्योंकि अनुभूति और चिंतन का संबंध शुद्ध हृदय के संवेदन से है। तो इसमें कौन सा ऑप्शन होगा दोस्तों जो कि सही हो जाएगा? तो यहाँ पे चेतना अनुभूति की सघनता और चिंता की पराकाष्ठा है, ये भी सही है, क्योंकि अनुभूति और चिंतन का संबंध शुद्ध हृदय के संवेदन से है, ये भी सही है। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही हैं, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है स्थापना असर्शन ए कहानी छोटे मुंह बड़ी बात करती है, इसके लिए तर्क रीजन are दिया हुआ है, लेकिन लघु आकार के कारण कहानी संपूर्ण जीवन बोध और सामाजिक सत्य को प्रकाशित नहीं कर सकती। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है जो कि हमारे हिसाब से सही हो जाना चाहिए? तो कहानी छोटे मुंह बड़ी बात करती है, ये तो हकीकत है, ये तो सही है। लघु आकार होने के कारण जो संपूर्ण जीवन बोध है वो उसका वर्णन नहीं कर पाती है, क्योंकि ये कुछ पॉइंट्स के ऊपर ही कहानी लिखी जाती है, ठीक है, एक हिस्सा लिया जाता है, तो उस हिसाब से ये भी सही है। तो ए और आर दोनों सही हैं, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि ये तो रीजन दिया हुआ है, तो यहाँ पे नीचे है स्थापना, श्रृंगार को रसराज माना जाता है, इसलिए वह सभी रसों में प्रधान है। तर्क दिया हुआ है क्योंकि जीवन के आदि से लेकर अंत तक उसी का प्रसार है और जीवन के सभी भावनाएं उसी से निसृत है। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा?
तो दोस्तों हमने पढ़ा था डिटेल्ड वाली क्लासेस में श्रृंगार रस के बारे में, तो यहाँ पे तो श्रृंगार को रसराज माना जाता है, ये तो सही है। दूसरा है, ये भी कथन हमने वहाँ देखा था क्योंकि जीवन के आदि से लेकर के अंत तक उसी का प्रसार है और जीवन की सभी भावनाएं उसी से निःसृत है। तो दोनों यहाँ पे सही हैं, तो ए और आर दोनों सही है, तो ऑप्शन सी यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न में दो कथन दिए हुए हैं, स्थापना और असर्शन। असर्शन, स्थापना असर्शन दिया हुआ है कि मानवता जीवन की पूर्णता के लिए कर्म, ज्ञान और उपासना तीनों की मेल की आवश्यकता है। इसके लिए तर्क रीजन are दिया हुआ है क्योंकि मनुष्य जीवन की पूर्णता में उपासना का स्थान सबसे महत्वपूर्ण है। तो अब इसमें जो सही उत्तर है वो ये है कि मानवता जीवन की पूर्णता के लिए कर्म, ज्ञान और उपासना तीनों की मेल के लिए आवश्यकता है। तो स्थापना तो हमारा यहाँ पे सही है क्योंकि मनुष्य जीवन की पूर्णता में उपासना का स्थान सबसे महत्वपूर्ण है, ऐसा नहीं है। तो ए सही है, आर गलत है, तो ए सही आर गलत, ऑप्शन डी यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है कि प्रेम जब व्यष्टि सौंदर्य से ऊपर उठता है तब वह आध्यात्मिक बनता है। इसके लिए तर्क दिया हुआ है क्योंकि प्रेम आध्यात्मिक होता है। इसके लिए सही है कि प्रेम जब व्यष्टि सौंदर्य से ऊपर उठता है तब वह आध्यात्मिक होता है, बिल्कुल सही है, क्योंकि प्रेम आध्यात्मिक होता है, ऐसा नहीं है। तो ए सही है, आर गलत है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, स्थापना असर्शन ए दिया हुआ है कि बड़े-बड़े राज्य उत्पाद की बिक्री के लिए सौदागर हो गए हैं। इसके लिए तर्क दिया हुआ है क्योंकि व्यापार नीति राजनीति का प्रधान अंग हो गया है। तो इसमें सही उत्तर ये है कि बड़े-बड़े राज्य उत्पाद की बिक्री के लिए सौदागर हो गए हैं, ये तो सही है, लेकिन प्रधान अंग, ये राजनीति का प्रधान अंग नहीं है। तो ए सही है, आर गलत है, तो यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा सही हो जाएगा। फिर है कहानियों और उनके कहानीकारों को सुमेलित करना है। यहाँ पे सूची एक और सूची दो का मिलान करना है, जवाब देना है कि कौन सा उत्तर हमारा यहाँ पे सही। देखिए सूची एक और सूची दो में, एक में कहानियां दी हुई हैं और सूची दो में उन कहानियों से संबंधित कहानीकार दिए हुए हैं। तो सबसे पहला दिया हुआ है कृष्ण चंदर। कृष्ण चंद्र जी का जो है वो है महुए का पेड़, तीसरा। फिर है हरिशंकर परसाई, इनका हो जाएगा पांच रुपए की आज़ादी। इसके बाद राजेंद्र यादव, जहां लक्ष्मी कैद है, और अंत में है कमलेश्वर राजा निरमबसिया, ये दो, तो तीन चार और एक दो, तीन चार और एक दो ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही है। फिर प्रश्न है कि निम्नलिखित साहित्य वा, साहित्यिक वादों के साथ संबंधित कवियों को सुमेलित कीजिए। वाद दिए हुए हैं और उनसे संबंधित यहाँ पे कवि रचनाकार दिए हुए हैं, उनको मिलान करना है, बताना है कि कौन सा उत्तर यहाँ पे हमारा कूट में से सही होगा। तो सबसे पहला है प्रगतिवाद। प्रगतिवाद की अगर बात करें, डिटेल्ड में भी हमने ये चीज़ें देखी थी, तो वो है त्रिलोचन। प्रगतिवाद में कौन आ जाएंगे? त्रिलोचन। फिर इसके बाद है हालावाद, जाहिर सी बात है बच्चन। इसके बाद अकविता, हालावाद के बाद है अकविता जगदीश चतुर्वेदी, और अंत में है प्रयोगवाद अज्ञेय जी। ठीक है, प्रयोगवाद में अज्ञेय जी। पाँच चार दो एक, पाँच चार दो एक, ऑप्शन ए यहाँ पे सही हो जाएगा। फिर है कि निम्नलिखित कवियों को उनके भौगोलिक क्षेत्र के साथ सुमेलित कीजिए। भौगोलिक क्षेत्र के हिसाब से यहाँ पे सुमेलित करना है, कूट का मिलान करते हुए जवाब देना है। सबसे पहला है हड़ौती राजस्थान, कहाँ जाएगा? राजस्थान का हिस्सा है। बघेली कहाँ बोली जाती है? यहाँ पे देखिए बोलियां दी हुई हैं यहाँ कवियों को, कवियों नहीं देना चाहिए, यहाँ पे बोली देनी चाहिए। ठीक है, भौगोलिक क्षेत्र के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पे हाड़ौती है, ये बोली जाती है राजस्थान का क्षेत्र है इसमें। फिर है हाड़ौती के बाद बात करते हैं बघेली की, जो कि मध्य प्रदेश में बोली जाती है। फिर है गढ़वाली, ये उत्तराखंड, हमने जब भाषाओं को पढ़ा था तो उसमें ये सारी चीज़ें पढ़ी थी। और फिर है अंत में कन्नौजी, कन्नौज क्षेत्र उत्तर प्रदेश। ठीक है, तीन चार एक दो, तीन चार एक दो, ये हो जाएगा ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, फिर अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित काव्य पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। काव्य पंक्तियां दी हुई हैं और दिए हुए हैं रचनाकार, उनको सुमेलित करते हुए हमें यहाँ पे सही उत्तर का चयन करना है। धूप सा तन दीप सी मैं, धूप सा तन दीप सी मैं, ये किसका है? महादेवी वर्मा जी का। ठीक है, सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। हाँ, धूप सा तन दीप सी मैं, इनका हो जाएगा महादेवी वर्मा, चौथा नंबर। फिर है मधु गुनगुना, बी है यहाँ पे मधु, मधुप गुनगुना कर कह जाता, ये थोड़ा सा यहाँ छोटा सा ही दिया हुआ है, अगर इसकी ज़्यादा बात करें तो ये है कि मधुप गुनगुना कर कह जाता, ये है प्रसाद जी का पांचवा। फिर है स्नेह निर्झर, स्नेह निर्झर बह गया है, ये है निराला जी का पहला। और अंत में दिया हुआ है हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिक पूंजन, हाय मृत्यु का ऐसा अमर अपार्थिव पूजन, ये है सुमित्रा नंदन पंत जी का दूसरा। तो चार पाँच और एक दो, चार पाँच एक दो ऑप्शन बी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही होगा। फिर अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं को उनकी लेखिकाओं के साथ सुमेलित कीजिए। लेखिकाएं दी हुई हैं, उनके साथ यहाँ पे हमें सुमेलित करते हुए सही उत्तर का चयन करते हुए जवाब देना है। तो यहाँ पे है आपका बंटी, ठीक है, आपका बंटी ये है मन्नू भंडारी का। पचपन खंभे लाल दीवारें, पचपन खंभे लाल दीवारें उषा प्रियंवदा। और अंत में है आवा, इसका हो जाएगा चित्रा मुगदल। और अंत में है बेघर, ये हो जाएगा ममता कालिया। दो एक चार तीन, दो एक चार तीन ऑप्शन बी में है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा। दो प्रश्न है, देश विभाजन को लेकर लिखा गया उपन्यास निम्नलिखित में से कौन सा है? अमृत और विष, अपने अपने अजनबी, झूठा सच या फिर स्कंद गुप्त। इनमें से कौन सा उपन्यास है जो कि देश विभाजन को लेकर लिखा गया है? तो वो है ऑप्शन सी, झूठा सच। ये देश विभाजन के ऊपर लिखा गया उपन्यास है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है, आल्हा किस ऋतु में गाया जाता है? आल्हा एक तरह का गीत है, वो किस ऋतु में गाया जाता है? ग्रीष्म ऋतु, शरद ऋतु, वर्षा ऋतु या फिर बसंत ऋतु। आल्हा जो है वो याद होगा, हमने डिटेल्ड वाली क्लासेस में पढ़ा था, आल्हा जो है वो वर्षा ऋतु में गाया जाता है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही है। फिर प्रश्न है कि नयन नचाए कही मुस्काए, लला फिर आइयो खेलन होरी, ये काव्य पंक्तियां होरी मतलब नयन नचाए कही मुस्काए, लला फिर आइयो खेलन होरी, ये जो काव्य पंक्ति है किस कवि की है? पद्माकर, मतीराम, घनानंद या फिर देव।
प्रस्तुत पंक्तियां निम्नलिखित में से किसकी हैं? तो ये जो है ना वो ऑप्शन ए पद्माकर की पंक्तियां हैं। अगला प्रश्न है कि हिंदी में hindi sahitya ka itihas सबसे पहले किसने लिखा? अब जब ने हमने पहली क्लास ही पढ़ी थी ये हिंदी साहित्य के इतिहास पर, उसमें ये चीज़ें हमने देखी थी। ऑप्शन है जॉर्ज ग्रियर्सन, शिव सिंह सेंगर, गारसा दातासी या फिर रामचंद्र शुक्ल। इनमें से किसने सबसे पहले हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा? शिव सिंह सेंगर का यहाँ पे नाम आता है, ठीक है, ऑप्शन बी शिव सिंह सेंगर। इनका जो इतिहास था वो सर्वमान्य था, मतलब इससे पहले जो कि गारसा दतासी और जॉर्ज ग्रियर्सन ने लिखा था वो या तो वर्णक्रम के अनुसार था या तो कवियों के अनुसार था, मतलब उसमें कोई क्रम नहीं था और उनका जो वर्गीकरण था हिंदी साहित्य के इतिहास का वो भी सही नहीं था। तो या तो रामचंद्र शुक्ल का सर्वमान्य माना जाता है और सबसे पहले अगर बात की जाए तो वो शिव सिंह सेंगर का माना जाता है। फिर है अगला प्रश्न कि ब्रज भाषा कहाँ से बोली जाती है? यहाँ पे उसका क्षेत्र बताना है। ऑप्शंस दिया हुआ है इलाहाबाद में, जो कि अब प्रयागराज हो गया है, ओरछा एवं झांसी, मथुरा वृंदावन में या फिर वाराणसी में। सही उत्तर है मथुरा वृंदावन, ऑप्शन सी, जो कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्र है मथुरा। फिर अगला प्रश्न है कि सरहपा का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? सिद्ध साहित्य, रासो साहित्य, नाथ साहित्य या फिर जैन साहित्य? तो वो है सिद्ध साहित्य। चौरासी सिद्धों में से एक सिद्ध थे सरहपा। अगला प्रश्न है बिहारी किस धारा के कवि हैं? रीति सिद्ध, रीति मुक्त, स्वच्छंद या फिर रीतिबद्ध? बिहारी किस धारा के कवि हैं? बिहारी जी जो है ना वो रीति सिद्ध काव्य धारा के कवि हैं। अगला प्रश्न है कि खड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? क्षेत्र बताना है, झांसी, कानपुर, मेरठ या फिर अलीगढ़। तो खड़ी बोली वो मेरठ में बोली जाती है और मेरठ भी उत्तर प्रदेश का एक क्षेत्र है। फिर अगला प्रश्न है कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी पंक्ति है? ऑप्शंस दिया हुआ है, किसकी पंक्ति है? संत दादू दयाल, रैदास, संत पीपा या फिर संत पलटू दास। इनमें से निम्नलिखित में से किसकी है? प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, ये रैदास जी की, संत रैदास या फिर रविदास भी कहते हैं, इनकी पंक्ति है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कहानी संग्रह फणीश्वर नाथ रेणु का नहीं है? ऑप्शंस दिया हुआ है, इनमें से कौन सा है जो कि फणीश्वर नाथ रेणु जी का नहीं है? अच्छे आदमी, ऑप्शन सी, ये फणीश्वर नाथ रेणु का नहीं है। इसके अलावा आदिम रात्रि की महक, अग्निखोर, गरीबी हटाओ, ये फणीश्वर नाथ रेणु के कहानी संग्रह है। फिर अगला प्रश्न है, आवारा मसीहा किसके जीवन पर आधारित है? शरद चंद्र, बंकिम चंद्र, रविंद्रनाथ टैगोर या फिर विभूति भूषण बंदोपाध्याय। तो ये है शरद चंद्र की जीवनी, ठीक है, ऑप्शन ए। आवारा मसीहा शरद चंद्र की जीवनी है और इसके रचयिता है विष्णु प्रभाकर, ठीक है। फिर प्रश्न है कि यशपाल के उपन्यास झूठा सच में दौलत राम आजाद किस राजनीतिक दल का सदस्य था? Congress, communist party, Muslim League या फिर जनसंघ। तो ये जो दौलत राम है, दौलत राम आजाद, ये कम्युनिस्ट पार्टी का था, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी का सदस्य था। ऑप्शन बी सही है। प्रश्न है, तलाकशुदा माता-पिता की संतान की मानसिकता पर आधारित उपन्यास निम्नलिखित में से कौन सा है? महाभोज, अंधेरे बंद कमरे, आपका बंटी, शेखर एक जीवनी। तो उसमें है आपका बंटी, ऑप्शन सी। इसमें क्या है कि तलाकशुदा माता-पिता की संतान की मानसिकता का चित्रण किया गया है। दोस्तों यहाँ पे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से नुक्कड़ नाटक के विषय में क्या सही नहीं है? ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही नहीं है? तो राजनीतिक प्रतिबद्धता, ये तो नुक्कड़ नाटक के लिए सही है। कला के लिए कला, ये नहीं है। जीवन के लिए कला, ये भी सही है। ब्रेख्त के नाट्य सिद्धांत के निकट, ये भी सही है। तो इस प्रश्न के हिसाब से ऑप्शन बी होगा, जो कि नुक्कड़ नाटक के विषय में सही नहीं है। कला के लिए कला। अगला प्रश्न है कि नारी का आकर्षण पुरुष को पुरुष बनाता है तो उसका अपकर्षण उसे गौतम बुद्ध बना देता है। यह संवाद किस नाटक का है? ऑप्शंस दिया हुआ है आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे, लहरों के राजहंस या फिर पैर तले जमीन। ठीक है, तो ये है लहरों के राजहंस, ऑप्शन सी की पंक्ति है। और इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं मोहन राकेश हैं, उनका नाटक है लहरों का, लहरों के राजहंस। फिर अगला प्रश्न है, तपेदिक मरीज मन्नो की कथा किस कहानी में चित्रित है? सुहागिने, बादलों के घेरे, जिंदगी और गुलाब, मैं हार गई। तो वो है बादलों के घेरे, कृष्णा सोबती की ये कहानी है, बादलों के घेरे, ऑप्शन बी। फिर प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी रचना मैथ्यू आर्नाल्ड की नहीं है? यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है, इनमें से कौन सी है जो कि नहीं है? तो कल्चर एंड अनार्की ये तो है, लिटरेचर एंड ड्रामा ये भी है, essays on church and state ये भी है, द कॉकटेल पार्टी ये नहीं है। ठीक है, the cocktail party Matthew Arnold की रचना नहीं है। फिर अगला प्रश्न है और प्रश्न ये कह रहा है कि ठेस कहानी के लेखक कौन है? ऑप्शंस दिया हुआ है अज्ञेय, फणीश्वरनाथ रेणु, अमरकांत, मोहन राकेश। सही उत्तर है फणीश्वरनाथ रेणु, ये ठेस कहानी के लेखक हैं। फिर अगला प्रश्न है कि प्रेम वाटिका किसकी काव्य कृति है? रसखान, नागरीदास, आलम, भारतेंदु, हरिश्चंद्र। प्रेम वाटिका जो है ना वो रसखान की रचना है, कृति है। उनकी दो प्रसिद्ध कृतियां हैं, किनकी? रसखान की। कौन कौन सी है? प्रेम वाटिका और दान लीला। दान लीला ये क्या है? रसखान की प्रसिद्ध दो कृतियां हैं। फिर प्रश्न है, असर्शन वाले प्रश्न यहाँ पे दिए हुए हैं, तर्क दिया हुआ है, सॉरी ऊपर असर्शन देख लेते हैं पहले। स्थापना असर्शन ए, मनुष्य की श्रेष्ठ साधना ही संस्कृति है। इसके लिए रीजन तर्क दिया हुआ है, क्योंकि साधनाओं के माध्यम से मनुष्य अवरोधी सत्य तक पहुंच सकता है। यहाँ पे कूट का मिलान करते हुए हमें जवाब देना है कि कौन सा उत्तर सही होगा। तो ये दिया हुआ है मनुष्य की श्रेष्ठ साधना ही संस्कृति है, तो ये तो गलत है। इसके लिए तर्क दिया हुआ है क्योंकि साधनाओं के माध्यम से मनुष्य अविरोधी सत्य तक पहुंच जाता है, ये तो सही है। तो यहाँ पे ए गलत है और आर सही है, तो ए गलत है और आर सही है, ऑप्शन ए में ही है, तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा।
फिर यहाँ पे कुछ निर्देश दिए हुए हैं कि यहाँ पे अपठित गद्यांश दिया हुआ है, अवतरण एक दिया हुआ है, उससे रिलेटेड यहाँ पे हमें क्वेश्चन आंसर देखने हैं। तो आप चाहें तो इसे थोड़ी देर पुश करके देख सकते हैं। यहाँ पे अतीत की स्मृति में ये होते जो है ना, वो किसी ना किसी कहानी, उपन्यास, नाटक या फिर जितनी भी रचनाएं होती हैं, कृतियाँ होती हैं, उनमें से कुछ थोड़ा सा पार्ट उठा लिया जाता है और फिर वहीं से इन प्रश्नों को बनाया जाता है। ठीक है, तो डिटेल्ड में पढ़ने का इसीलिए फ़ायदा होता है ताकि ये चीज़ें हमसे मिस ना हो सकें। तो यहाँ पे अब देख लेते हैं इसके जो प्रश्नोत्तरी है वो ये है कि अतीत की स्मृति में मनुष्य के स्वाभाविक आकर्षण हैं क्योंकि, यहाँ पे ऑप्शंस दिया हुआ है क्योंकि, क्योंकि मनुष्य अतीत जीवी होता है। अपठित गद्यांश पढ़ेंगे तो आपको ये उत्तर सही लगेगा, इसके अलावा ये उत्तर सही नहीं लगेंगे। फिर है कि वर्तमान हमें अंधा बनाए रहता है, इसका भाव है। इसका भाव क्या है? वर्तमान में बहुत सी समस्याएं रहती हैं, नहीं, हम वर्तमान की समस्याओं में ही उलझे रहते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। हम वर्तमान की समस्याओं में ही उलझे रहते हैं, अतीत भविष्य को नहीं देखते, इसलिए कहा गया है कि वर्तमान हमें अंधा बनाए रखता है। फिर प्रश्न है, अशांति किसका परिणाम है? ऑप्शंस दिए हुए हैं। अशांति निम्नलिखित में से किसका परिणाम है? अशांति अतीत की विस्मृति का परिणाम है। अतीत की विस्मृति, ऑप्शन डी यहां पे सही हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न है, केवल अर्थ की क्रीड़ा निष्ठुर है क्योंकि, यहां पे क्योंकि का ऑप्शंस दिया हुआ है, क्योंकि वह मनुष्य, क्योंकि वह मनुष्य को सहृदय नहीं रहने देती है। ऑप्शन डी यहां पे सही होगा। केवल अर्थ की क्रीड़ा निष्ठुर है क्योंकि वह मनुष्य को सहृदय नहीं रहने देती। अंतिम प्रश्न है कि जीवन का नित्य स्वरूप दिखाने वाला दर्पण क्या है? ऑप्शंस दिया हुआ है, अतीत की स्मृति, अतीत का दुख, अतीत का सुख, अतीत का मोह। तो सही उत्तर है अतीत की स्मृति, ऑप्शन ए। तो दोस्तों ये हमारा जून 2020 का जो प्रश्न था प्रीवियस क्वेश्चन पेपर, वो सॉल्व हो गया है। अब हम इसके बाद दूसरा प्रश्न प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेकर आएंगे, उसे भी इसी तरह सॉल्व करेंगे और परीक्षाओं के पहले पहले इतने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे कि आपको परीक्षाओं से कोई भी प्रश्न मिस होने नहीं देंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली सीरीज़ में अगले प्रश्नों के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।